आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिवार Future Online Classes में। जैसे कि आप सभी लोग जान रहे हैं कि आपका deled entrance 2023 का रिजल्ट जो है जारी हो चुका है। विद इन आपको सात दिनों के अंदर जो है काउंसलिंग की प्रक्रिया भी जो है स्टार्ट हो जाएगी। तो आपके द्वारा जो है सवाल बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं और बहुत ज़्यादा बच्चों का कॉल आ रहा है, मैसेज भी बहुत सारे आ रहे हैं। तो सारे सवालों को जवाब अगर पर्टिकुलर मैं दूंगा तो बहुत समय लगेंगे, इसलिए मैंने सोचा है कि आपके जो भी सवाल होंगे वो वीडियो के माध्यम से आपको संदेश दे दिया जाएगा, ताकि आपके मन में जो भी डाउट है वो डाउट क्लियर हो जाएंगे और किसी तरह की दिक्कत आपको कहीं नहीं होगी। तो बहुत सारे सवाल हैं, एक एक करके हम सारे सवालों को लेने वाले हैं। आपको छोटी वीडियो के माध्यम से आपको सारे सवालों का जवाब मैं दूंगा, क्योंकि मान लें कि एक सवाल जो है दस बच्चों के मन में क्रिएट हो रहा है, अब वो दस बच्चे कॉल करेंगे तो दिक्कत हो जाएगी, मैं सिंगल नहीं हूँ तो दिक्कत बहुत हो रही है। तो आपको मैं बताना चाहूंगा जो आज का एक महत्वपूर्ण प्रश्न जो है आप सभी लोगों के द्वारा ही पूछा गया हुआ है कि क्या सरकारी कॉलेज में हॉस्टल की सुविधा मिलती है कि नहीं मिलती है, इसका सवाल जो है आप सभी लोगों के द्वारा पूछा जा रहा है। तो यह सवाल का ऑप्शन आप देख लीजिए, मिलता है। इसका क्या होगा, सरकारी कॉलेज में जो है हॉस्टल की सुविधा मिलता है, यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा यस। लेकिन अब याद रखिएगा एक और यहाँ पर आपका प्रश्न आ जाएगा, क्या सभी सरकारी कॉलेज में आपको हॉस्टल की सुविधा मिलता है? सभी कॉलेज में मिलते हैं? तो मैं आपको बता दूं कि सभी कॉलेज में आपको हॉस्टल की सुविधा जो है नहीं मिलता है। मतलब कि ऐसे तो बहुत सारे कॉलेज में हॉस्टल की सुविधा है, लेकिन बहुत सारे कॉलेज में हॉस्टल की सुविधा नहीं है। अब ये बातें हो गई। अब एक और सवाल आपका आ रहा है कि क्या हॉस्टल लेने पर केवल बॉयज को मिलता है कि गर्ल्स को मिलता है? तो ये सवाल का जवाब मैं दे दूं कि अगर आप हॉस्टल लेते हैं तो बहुत सारे कॉलेज क्या आना है कि केवल जो है महिलाओं को देता है हॉस्टल, यानी कि गर्ल्स को देता है। और बहुत सारे कॉलेज है जहां पर आपको गर्ल्स और बॉयज को मिलता है। दो कॉलेज मतलब दो हॉस्टल होते हैं, एक बॉयज का अलग होता है, गर्ल्स का अलग होता है, तो ये दो भी मिल सकता है। यानी कि आपका मान लें कि ये कॉलेज है आपका, ये कॉलेज है तो इसमें दो तरह दो हॉस्टल होंगे, एक आपका गर्ल्स के लिए होगा और एक आपका बॉयज के लिए होगा। कहीं कहीं आपको जो है केवल महिलाओं के लिए ही मिलता है, समझ गए? तो ये है। अब आप पूछेगा कि हॉस्टल का प्राइस कितना होता है, खर्चा भी तो आता होगा। तो मैं आपको बता दूं, अगर आप हॉस्टल में रहते हैं, कॉलेज हॉस्टल की हम बात करें तो वहां पर जो आपका हॉस्टल है इसका जो आपका फी होता है बहुत कम होता है। सरकारी कॉलेज की हम बात कर रहे हैं, सरकारी कॉलेज की इसका जो फी होता है वो कम होता है। यहाँ पर आपको जो है साल का एक साल का फी लिया जाता है, साल भर का फी लिया जाएगा आपसे, नहीं तो छह महीना का आपका फी लिया जाएगा। हर कॉलेज की अपनी एक नियम होती है, वहां के प्रिंसिपल तय करते हैं, समझ गए। और ये आप फी पूछेगा कितना पैसा लगता है साल का, तो मैं आपको बता दूं साल का पैसा आपका जो है छह हजार से लेकर आपको जो है आठ हजार तक रुपए लगते हैं।
ये आपका साल का फी है, कॉलेज फी है, सरकारी कॉलेज का, समझ गए। लेकिन अब एक और सवाल आपके मन में आएगा कि क्या वहां पर जो है खाना खाने के लिए मेस रहता है? हम बात कर ले मेस की बात कर ले तो मेस, मेस जो है आपका बहुत सारे कॉलेज में नहीं है, जहां पर बच्चे को केवल रहने के लिए मिलता है, खाना आपको खुद बनाकर खाना पड़ेगा, नहीं तो आपको वहीं कहीं से ऑर्डर करना पड़ेगा। मे बी एक दो कॉलेज में है जहां पर मेस भी उपलब्ध है, बट चालू नहीं रहते हैं। कॉलेज में सभी मेस उपलब्ध है लेकिन चालू प्रॉपर ढंग से नहीं है, इसकी वजह से मैं आपके सारे सवालों को ले रहा हूं। तो सारे सवाल क्लियर हो गए होंगे हॉस्टल को लेकर। अब हॉस्टल से लेकर कोई रिलेटेड सवाल नहीं होनी चाहिए। देखिए हॉस्टल की सुविधा जो है अधिकांश कॉलेज में है लेकिन चालू नहीं होता है प्रॉपर ढंग से। साथ ही साथ जो है बहुत सारे कॉलेज में हॉस्टल की सुविधा है लेकिन वहां पर केवल महिलाओं के लिए है। बहुत सारे कॉलेज है जहां पर दोनों के लिए है। मेस की सुविधा होती है, नहीं भी होती है। पैसा आपका छह से आठ हजार रुपया लगता है सालाना, समझ गए। तो ये सारे डाउट जो है मैंने आपको बता दिया है। अब लगता है कि आपके मन में हॉस्टल से लेकर कोई रिगार्डिंग सवाल नहीं होगा। आशा करते हैं कि आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ सब्सक्राइब कीजिएगा, ओके। और प्राइवेट कॉलेज में जो है हॉस्टल की सुविधा नहीं रहता है, वहां तो आपको जाना रहता है, कहीं कहीं भी होगा, आवासीय होगा लेकिन बहुत कम, समझ गए। तो सारे सवाल मैंने आपको बता दिया हॉस्टल से रिलेटेड। आशा करते हैं आपको किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत। आप सभी लोग हंसते रहे, मुस्कुराते रहे, पढ़ाई करते रहे, ओके। धन्यवाद।